Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही कमाल की, बहुत ही शानदार शक्कर पारे और इसे हमारे यहाँ तो मीठी पापड़ी बोला जाता है। आप ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपके यहाँ अगर ऐसे कुछ बनते हैं तो उन्हें क्या बोलते हैं। तो आज एक ही रेसिपी में हम ये दोनों चीज़ें देखेंगे कि इन्हें कैसे बनाना है। बहुत ही सिंपल है और झटपट से बन जाते हैं। फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही कमाल के लगते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया एक बड़ा सा भगोना, उसके अंदर मैंने आधा किलो गुड़ ले लिया है। गुड़ को रफली मैंने तोड़ के इसे डाल दिया है बड़े से भगोने में और फिर आधा ग्लास इसमें पानी डाल दिया। अब कुल मिला के इसे मेल्ट करना है, इसकी चाशनी बनानी है। तो अच्छे से मैंने इसे पाँच से सात मिनट पकाते हुए मेल्ट कर लिया। तो इस तरह से ये मेल्ट हो जाएगा, हल्का सा इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो अच्छे से मेल्ट होने के बाद इसे बिल्कुल ठंडा होने के लिए रख दे। अच्छे से इसे ठंडा होने के लिए रख दिया है। फिर मैंने एक बड़े से बर्तन के अंदर ले लिया है डेढ़ किलो आटा और इसी के अंदर मैं वाइट वाले तिल डाल रही हूँ, इससे बहुत ही सुंदर लुक आएगा। फिर मोयन के लिए मैंने इसमें चार बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है। अब मोयन को अच्छे से सेट करने के लिए हाथों से अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। फिर हाथ में इस तरह से बांध के देखेंगे, अगर ये बन रहा है मतलब मोयन परफेक्ट है। इससे ही हमारी ये जो पापड़ी और शक्कर पारे हैं क्रिस्पी बनेंगे। अगर आपको कम लगे तो थोड़ा सा ऑयल और डाल के इसे सेट ज़रूर कीजिएगा। फिर जो चाशनी बनाई है वो इसमें छान के डालनी है। गुड़ में थोड़ा सा कचरा होता है तो ये बाहर निकल जाए, इसलिए मैंने छान के डाला है और इसी से ही हमें डो लगाना है। तो अच्छे से डालते हुए मैंने सॉफ्ट डो लगा लिया है। इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट लगाइएगा और फिर इसे रख दीजिएगा ढक के पाँच मिनट। पाँच मिनट बाद हमें इसे पतली पतली बेलना है, मतलब लोई बना के रोटी जैसा बेलना है। और जितना आप बेल रहे हो उसके बाद जितना डो बचे उसे ढक्कन लगा के रखिएगा ताकि वो सूखे नहीं और बेलने में आसानी हो। तो इस तरह से बेल लिया है। फिर किसी कटर से, कटोरी से, ग्लास से आप इसे इस तरह से पापड़ी के लिए काट सकते हैं। मतलब इसे पूड़ी भी बोला जा सकता है, मीठी मठरी भी बोला जा सकता है। तो अच्छे से मैंने इस तरह से काट लिया है। फिर वैसे ही बेल के इसके शक्करपारे बना लिए हैं। तो शक्करपारे भी इसके बहुत ही कमाल के लगते हैं, बहुत ही इसका लुक प्यारा लगता है। तो अच्छे से मैंने इसे छोटा छोटा काट लिया है, आप छोटे बड़े जैसे चाहे काट सकते हैं। अब अच्छे से मैंने आधा घंटा दोनों को सूखने दिया है। जब सारी बेल ले और सारे आप अच्छे से इसे शेप दे दे। आधे घंटे बाद इन्हें फ्राई करना है। तो पहले हम पापड़ी ही फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म करके फिर मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गोल्डन होने तक सभी को अच्छे से फ्राई किया है। आप जल्दबाजी नहीं कीजिएगा फ्राई करने में, धीरे धीरे आप अच्छे से इसे फ्राई कीजिएगा ताकि अंदर और बाहर से ये क्रिस्पी होए और आसानी से पक जाए। तो इसी प्रकार शक्करपारे भी आप फ्राई कर ले तो बहुत ही कमाल के लगते हैं फ्रेंड्स दोनों। आप चाय के साथ और नाश्ते में कभी भी इसे खा सकते हैं। एयर टाइट जार में भर के रख दें, महीनों ख़राब नहीं होते। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.